आखिर क्या है आर्टिकल 30 कैलास विजेवर्गे ने आर्टिकल 30 के और चित्ते पर क्यों उठाये सवाल पूछा सेकुलर देश में इसकी क्या जरूरत क्या सविधान के आर्टिकल 30 ने समानता के अधिकार को पहुँचाया सबसे ज़्यादा नुकसान और साथ ही बतावगा कि क्या है समानता का अधिकार आर्टिकल 14 और आर्टिकल 30 में क्या क्या डिफरेंस है नमस्कार दोस्तों मैं सुनील रावत और आप देख रहे हैं आज की खोड चैनल गाइस वीडियो को प्लीज एंटर जरूर देखेगा और हो सके तो इस वीडियो को ज्यासर ज्यादा शेयर जरूर करिएगा चलिए सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल 14 समानता का अधिकार सविधान के बारे में समानता का अधिकार सविधान के अनुचेत 14-18 में उलेकन यह है कि यह अधिकार अमेरिका के सविधान से लिया गया है समानता के अधिकार से तात पर रहे है कि कोई भी व्यक्ति चाये वो किसी भी लिंग वन जाती वन्स छेतर का हो सभी को समान अधिकार प्राप्त है परतिक नागरिक को समान रूप से शिक्षा स्वास्ते गूमने फिरने नोकरी पाने कोई भी कारे करने कोई भी त्वेफसाय करने का समान अफसर पाने का समान अधिकार प्राप्त है इसके अतिरिक समानता के अधिकार में चुआ चूत जैसी कुरूती को अंत करने का परियास किया जा रहा है यह अभी तक खतम नहीं हो पाई है बारते संसद अधिन्यम 1955 द्वारा अगर कोई व्यक्ति चुआ चूत का समर्थन करता है तो उस पर जुर्माना लगाया जाएगा वा कठोर कारवास का प्रवधान भी है चलिए आर्टिकल 14 के बाद अब बात करते हैं क्या है आर्टिकल 30 अलफ संक्योगों के पास इस्थापिस सैचनिक संस्थाओं का व्यक्तिगत नियंतरन होता है और उस पर सरकार का कोई हस्तचेप नहीं होता है अलफ संक्योगों को इसी विशिश अधिकार का संरक्षन करता है सविदान का अनुछेद 30 इसके मुताबिक धर्म और भासा के आधार पर अलफ संक्योगों को अपनी पसंद के मुताबिक सैचनिक संस्थाओं को इस्थापित करने का अधिकार है इसके अलावा इस अनुशेत के तहट देशकी सरकार धर्म या भासा को आधार मान कर किसी भी अलफसंक्या समूद वारा चलाए जा रहे सैचनिक संस्ताओं को वीत्य मदद देने से इनकार नहीं कर सकती या उनके साथ भेदवाव नहीं कर सकती अलफसंक्योगों के सैचनिक संस्ताओं के गटन के साथ ही सिक्षा अधिनियम के अधिकार के अनुसार गरीवों के लिए 25% सीटे आरचित करने की छूट देता है मुख्य तोर पर अलफ संक्योगों को सैचनिक संस्थान को इस्थापित करने और संचालन करने का विसेश अधिकार देता है भागतरी में नागरिकों के मौलिक अधिकारों के बारे में बताया गया है इसी में अनुछे थटी का वर्नन है जिसमें साफ तोर पर कहा गया है अलफ संक्यकों को अपनी रूची के मताबिक तैचनिक संस्थान को इस्थापित करने वा इसका संचालन करने का अधिकार दिया जाता है इसमें सरकार का कोई हस्तचेप नहीं होगा इसके अलावा यदि किसी अलफ संक्यक समूदाय के दोरा इस्थापित और संचाल condition संस्थान का अधिगरन राज्य दोरा जरूरी हो जाता है तो ऐसे में राज्य अधिगरन के एवज में देने वाला मुअबजा़ ऐसे तै करेगी कि अलफ संक्यकों को सविधान के दोरा मिले अधिकार में कोई खास फर्क ना है जब संबदित राज्य सरकार अलफ संक्यकों के सैचनिक संस्थान को सायता देगी तब वे अलफ संक्यक की जाती भासा और धर्म के अधार पर भेदवाव नहीं करेगी बता दे कि 27 जनवरी 2014 के भारत के राजपतर के मताबिक मुस्लिम, सिक, इसाई, बौध, पार्सी और जैन को अलसंत्यक समुदाओं का दरजा दिया गया है चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कैलास विजेवर्गे के थूद किये गए एक लेटिस ट्विट के बारे में जा कैलास विजेवर्गे ने आर्टिकल 30 पर कोस्चन्स किये हैं भारते जंदा पार्टी के राष्ट्य महासरचीर कैलास विजेवर्गे ने भारते सविदान के अनुचे 30 के ओचित्ते पर सवालिया निसान लगाया है भाजबा के नेता ने गुरुवार को ट्विट कर काया है कि सविदान के अनुचे 30 ने समानता के अधिकार को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है कैलास विजवरगे ने अपने ट्वीट में लिखा देश में समयदानिक समानता के अधिकार को आर्टिकल 13 ने सबसे ज़्यादा नुकसान पहुचाया है यह अलस्वंक्यों को धार्मिक परचार और धर्म सिक्चा की इजाज़त देता है जो की दूसरे धर्मों को हासिल नहीं है जब हमारा देश धर्म निर्पेश्चिता का हिमाईती है तो इस अनुचेत की क्या जरुरत है आपको बता दे भारते सविधान के अनुचेत 30 के तैद अलस्वंक्यों को सैचनिक संस्थान संचालित करने का अधिकार प्राप्त है सवीधान का ये अनुशेत कहता है कि सरकार मदद देने में किसी भी सैचनिक संस्थान के खिलाफ इस अधार पर भेदवाव नहीं कर सकती कि वह अलपसंक्यक परबदन के अधीन है कैलासी भीजेवरगे के इस ट्टीट पर कांग्रेस निता केके मिसरा ने पलटवार किया है केके मिसरा ने ट्टीट किया और कहा देश दुनिया में कॉरोना के कारण इंसान- инसानियत खत्रे में है ऐसे मैं भाचबा का आटिकल 30 हटाने का परावजित खेल नफरत के वारेस कतित हिंदू वादियों की अलप संक्योगों के खिलाफ नफरत फैलाने की कोसिस है यह मोधी सरकार आर्टिकल 30 हटाने का माहौल बना रही है और यह इसकी जस्ट एक सुरुवात है दोस्तो आपने इस वीडियो के बादम से आर्टिकल 14 जो की समानता का अधिकार देता है वही हमने जाना की आर्टिकल 30 के बारे में जो की अलप संक्योगों को कुछ एक्ष्ट्रा अधिकार देता है तो क्या आपको लगता है कि कैलास वीजेवरगे के द्वारा उठाएगे questions on article 30 बिल्कुल सही है कि article 30, article 14 के समानता के अधिकार के बीच आता है या उसको नुकसान पहुँचाता है अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथी बैल आइकन को प्रेस करके all notification on कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की all notification मिलती रहे चलिए मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तिल दन टेक केर और बाबाए वन्दे मातरम